शिक्षा जगत के सभी समाचार आपको सबसे पहले मिले, इसके लिए सब्सक्राइब करें Namaste sir YouTube चैनल और बेल आइकन को ऑल पर जरूर से प्रेस करके रखें।
नमस्कार मेरे प्यारे भाई और बहनों। तृतीय श्रेणी संघर्ष समिति ने जिस प्रकार से पिछले आठ नौ महीनों से तृतीय श्रेणी शिक्षकों के स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू करवाने को लेकर संघर्ष किया है, वो rajasthan के शैक्षिक आंदोलनों के इतिहास में एक मिसाल है। साथियों, ये तृतीय श्रेणी शिक्षक संघर्ष समिति ही नहीं, बल्कि उससे जुड़े हुए प्रत्येक तृतीय श्रेणी शिक्षक के संघर्ष की गाथा है। साथियों, ये उन सब की सफलता है और इसका पूरा का पूरा श्रेय प्रत्येक तृतीय श्रेणी शिक्षक भाई बहन को जाता है। बहुत जल्द ही सरकार से जो आश्वासन मिला था वो पूरा होने वाला है। मैंने आपको शुरू में ही कहा था कि तीन चार तारीख तक आप धैर्य रखिए, स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। साथियों, हो सकता है सरकारी काम काज है, एक दो दिन का समय ऊपर या नीचे हो सकता है, लेकिन फिर भी हम विश्वास दिलाते हैं कि तृतीय श्रेणी संघर्ष समिति ने जो समझदारीपूर्ण फैसला किया था उस वक्त उस वक्त बहुत सारे भाई बहनों को वो फैसला बुरा लगा था, लेकिन वो शिक्षक हित में था वो फैसला। आंदोलन से स्थानांतरण नहीं खुल सकते थे, ये हमें एहसास हो गया था और इसीलिए हमने ये फैसला किया था कि हम सरकार से विनती करके स्थानांतरण खुलवाने की कोशिश करते हैं और उस कोशिश में हम कामयाब भी रहे। हमारी वार्ताएं हो चुकी थी, हमें आश्वासन मिल चुका था कि 101% आपकी स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है अंदर ही अंदर और जल्दी आपकी स्थानांतरण शुरू हो जाएंगे। और अब भी हमें यही आश्वासन मिला हुआ है कि जो समय आप लोगों को दिया गया है तय समय पर स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। साथियों, हम सरकार से कुछ भी छीन कर नहीं ले सकते, सरकार बहुत ताकतवर होती है, इसीलिए हमने अनुनय विनय और विनती के साथ में स्थानांतरण खुलवाने की प्रक्रिया शुरू करवाने की चेष्टा की, जिसमें हम लगभग सफल हुए हैं, ऐसा मैं मानता हूं। साथियों, ये सफलता आप सबके संघर्ष की सफलता है, आप सबके मेहनत का परिणाम है। इसमें किसी एक व्यक्ति को श्रेय नहीं दे सकते। ये तृतीय श्रेणी संघर्ष समिति से जुड़े हुए प्रत्येक शिक्षक भाई बहन की सफलता होगी और तृतीय श्रेणी संघर्ष समिति के भविष्य का फैसला भी प्रत्येक तृतीय श्रेणी शिक्षक भाई बहन मिलकर करेंगे कि उसे आगे जारी रखना है या नहीं रखना है, किसी प्रकार के अन्य आंदोलन चलाने हैं या नहीं चलाने हैं। लेकिन जल्द ही आपको खुशखबरी मिलेगी, इसलिए आप निश्चिंतित रहें। धन्यवाद साथ।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए।